नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी और आप देख रहे हैं खबर दोपहर। खबर दोपहर में क्या-क्या खास खबरें हैं, रुक कर लेते हैं। चुनावी रणनीति का प्रशांत किशोर को भी पेगासस स्पाईवेयर ने अपना निशाना बनाया था। इस मामले पर मीडिया से बात करते हुए प्रशांत किशोर ने कहा है कि मैंने पांच बार मोबाइल हैंडसेट बदला, लेकिन हैकिंग फिर भी जारी है। अमेंसिटी फॉरेंसिक एनालिसिस का दावा है कि प्रशांत किशोर के फोन में इन्फेक्शन के निशान 28 अप्रैल को दिखे थे। आपको बता दें कि बंगाल चुनाव के आखिरी राउंड की वोटिंग इसके 24 घंटे बाद होनी थी। उनके फोन की फॉरेंसिक जांच कहती है कि पेगासस का असर उनके फोन पर पूरे तौर पर नहीं दिख रहा है, क्योंकि वो फोन बदलते रहते हैं। साल 2018 में हुए हमले उनके फोन के बैकअप पर दिख रहे हैं। जून और जुलाई के महीने में उनके फोन पर स्पाईवेयर और ट्रेसेस लगातार 13-14 दिनों तक दिखे रहे थे। तो बता दें, लगातार जासूसी कांड को लेकर तमाम जानकारियां सामने आ रही हैं। कल से इस जासूसी कांड को लेकर खुलासा हुआ था, उसके बाद से 40 से ज्यादा पत्रकारों, कई बड़े नेताओं और कई उद्योगपतियों के नाम सामने आए थे जिनका फोन ट्रेस किया गया था। इसी कड़ी में प्रशांत किशोर की तरफ से भी कहा गया है कि उनका फोन भी ट्रेस किया गया था और उनका फोन को जो ट्रेस की गई थी वो 28 अप्रैल को की गई थी और उसके ठीक 24 घंटे बाद बंगाल चुनाव होने थे। बंगाल चुनाव के लिए वोटिंग की जानी थी, इसीलिए 2018 में भी उनका फोन ट्रेस किया गया था। हालांकि उनकी तरफ से ये भी कहा जा रहा है कि वो लगातार लंबे समय तक फोन नहीं एक रखते और जल्द से जल्द ही वो फोन बदलते रहते हैं, इसीलिए इस जासूसी कांड का ज्यादा असर उनके फोन पर नहीं होता दिख रहा है। पंजाब कांग्रेस में जंग अभी भी जारी है। नवजोत सिंह सिद्धू को प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष बनाए जाने के बावजूद कलह खत्म नहीं हुई है। मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह चुप्पी साधे हुए हैं। वहीं सिद्धू भी धन्यवाद देने के लिए कैप्टन के नाम से परहेज करते हुए नजर आए, पर पंडित जवाहरलाल नेहरू के साथ अपने पिता की एक तस्वीर ट्वीट कर खुद को पारंपरिक कांग्रेसी भी उन्होंने बताया। सिद्धू को पंजाब प्रदेश कांग्रेस का कप्तान बनाए जाने पर कैप्टन ने कोई प्रतिक्रिया नहीं दी है। इस चुप्पी को उनकी नाराजगी के तौर पर देखा जा रहा है, क्योंकि कैप्टन किसी कीमत पर सिद्धू को अध्यक्ष बनाए जाने के हक में नहीं थे। सिद्धू को रोकने के लिए उन्होंने अपने धुर विरोधी प्रताप सिंह बाजवा से भी हाथ मिला लिया था। पंजाब से कांग्रेस के 10 सांसदों ने भी रविवार शाम पार्टी अध्यक्ष को पत्र लिखकर सिद्धू को अध्यक्ष न बनने की अपील की थी। वहीं पार्टी सूत्रों का कहना है कि सोनिया गांधी ने पत्र लिखने वाले सांसदों से फोन पर बात भी की थी। इसके बावजूद भी सिद्धू को प्रदेश अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। ऐसे में माना जा रहा है कि फैसला लेने में आलाकमान ने अपनी ताकत का इस्तेमाल किया है।
तो बता दें, पंजाब कांग्रेस में कलह अभी भी लगातार जारी है। बीते दिनों भी ये कलह देखने के लिए मिल रही थी। हालांकि अब सिद्धू को पद मिलने के बाद भी अमरिंदर सिंह खुश होते हुए नजर नहीं आ रहे हैं। सिद्धू को जब पद मिला अमरिंदर सिंह की तरफ से उन्हें किसी भी तरह की बधाई नहीं दी गई और ऐसा माना जा रहा है कि कैप्टन अमरिंदर सिंह इस चीज से नाराज हैं। हालांकि कांग्रेस आलाकमान की तरफ से ये फैसला लिया गया है, लेकिन उसके बाद भी शायद कैप्टन अमरिंदर सिंह के मन में नाराजगी इस फैसले को लेकर है। भारत में लगातार बढ़ते और घटते मामलों के बीच 125 दिनों बाद कोरोना वायरस के सबसे कम केस दर्ज किए गए हैं। इस दौरान कोरोना के इलाज करा रहे मरीजों की संख्या भी 117 दिनों बाद सबसे निचले स्तर पर पहुंच गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय के ताजा आंकड़ों के मुताबिक बीते दिन देश भर में कोरोना के तीस हजार से ज्यादा नए मामले सामने आए, तो वहीं एक्टिव केस की संख्या घटकर चार लाख छह हजार एक सौ तीस पर पहुंच गई है। कोरोना से ठीक होने वाले वालों की दर भी घटकर अब संतानवे दशमलव तीन सात फीसदी पर पहुंच गई है। वहीं बीते 24 घंटों में कोरोना से पैंतालीस हजार दो सौ चौवन मरीज ठीक भी हो गए हैं, यानी कि अब एक्टिव केस मिलाकर कुल मामलों का सिर्फ एक दशमलव तीन शून्य फीसदी ही रह गया है। इस दौरान देश में कोरोना की वजह से तीन सौ चौहत्तर लोगों की जान भी चली गई। इसके साथ ही अब देश में कोरोना से जान गंवाने वालों का आंकड़ा भी चार लाख चौदह हजार तीन सौ बयासी हो गया है। आखिरी बार कोरोना के बता दें दैनिक मामले तीस हजार से नीचे यानी कि 16 मार्च को रहे थे। हालांकि सोमवार को अक्सर कोरोना के मामलों में कमी इसलिए भी आती है क्योंकि वीकेंड पर काम कम जांच कराई जाती है। इससे पहले रविवार को भारत में कोरोना के अड़तीस हजार से ज्यादा नए मामले दर्ज किए गए थे। बता दें लगातार उनतीसवें दिन देश में कोरोना की दैनिक संक्रमण दर तीन फीसदी से भी नीचे रही है। सोमवार को ये एक दशमलव छह आठ फीसदी थी। वहीं साप्ताहिक संक्रमण दर भी पांच प्रतिशत से नीचे हो गई है और अभी ये दो दशमलव शून्य छह प्रतिशत पर पहुंच गई है। जम्मू कश्मीर के कुपवाड़ा जिले में दो बीजेपी नेताओं ने खुद पर झूठा आतंकी हमला कराने के खिलाफ गिरफ्तार किया गया है। बता दें दोनों ने खुद पर आतंकी हमला होने का नाटक किया था। इस पूरे मामले में दो सुरक्षा गार्ड भी गिरफ्तार हुए हैं। वहीं बीजेपी के दोनों कार्यकर्ताओं ने अपनी सुरक्षा बढ़ाने और बड़े नेताओं का ध्यान अपनी तरफ खींचने के लिए ये कदम उठाया था। मामले में गार्डों समेत इशफाक अहमद और बशारत अहमद को अदालत में पेश किया गया है, जहां उन्हें सात दिन की रिमांड पर जेल भेज दिया गया है। बता दें कि शुक्रवार शाम को दोनों ने दावा किया था कि उन पर अज्ञात बंदूकधारियों ने गोलियां चला दी थी, जिसमें इशफाक अहमद के हाथ में चोट लग गई थी। शुरुआत में पुलिस ने कहा था कि गार्ड से गलती से गोली चल गई थी, जिसके बाद बीजेपी कार्यकर्ता को मामूली चोट लग गई है। लेकिन आगे की जांच में सामने आया कि यह हमला जानबूझकर कराया गया था।
आतंकी हमला था। और आपको बता दें कि इशफाक अहमद बीजेपी के जिला अध्यक्ष मोहम्मद शफी मीर के बेटे हैं और अब इस मामले में बीजेपी ने मीर और उनके बेटे और बशारत अहमद को निलंबित कर दिया है और आगे की कार्रवाई के लिए आंतरिक जांच भी शुरू करा दी है। तो बता दें, बीजेपी ने पार्टी से उन्हें निलंबित कर दिया गया है और बीजेपी नेताओं ने खुद पर हमला कराया था। हालांकि बड़े नेताओं का ध्यान अपनी तरफ खींचने के लिए इस तरह की साजिश कराई थी बीजेपी नेताओं ने और जिसके बाद अब पार्टी से इन दोनों ही नेताओं को निलंबित कर दिया गया है। पेगासस जासूसी मामले में जो कथित नई लिस्ट जारी की गई है उसमें एक महिला के इस्तेमाल किए गए तीन फोन नंबर भी हैं, जिसमें अप्रैल 2019 में भारत के तत्कालीन मुख्य न्यायाधीश रंजन गोगोई पर यौन उत्पीड़न का आरोप लगाया था। आपको बता दें कि सुप्रीम कोर्ट की एक आंतरिक समिति ने गोगोई को क्लीन चिट दे दी थी और उनके रिटायर होने के तुरंत बाद सरकार ने उन्हें राज्यसभा के लिए नामित किया था। एक मीडिया रिपोर्ट के अनुसार इस महिला के नंबरों के साथ साथ उनके पति और उनके दो भाइयों द्वारा इस्तेमाल किए गए आठ अन्य नंबरों को भी निगरानी के लिए चुना गया है। बता दें, रिपोर्ट के अनुसार ये वो समय था जब पूर्व सीजेआई के खिलाफ उन्होंने आरोप लगाए थे। वहीं एक अन्य मीडिया रिपोर्ट के अनुसार महिला के देवर ने सोमवार को मीडिया को बताया कि उसे या उसके परिवार को पता नहीं था कि उनके फोन नंबर निगरानी के लिए संभावित टारगेट थे। तो बता दें, लगातार पेगासस जासूसी कांड को लेकर तमाम जानकारियां सामने आ रही हैं और एक नंबर जिसका ट्रेस हुआ है वो महिला वो थी जिन्होंने रंजन गोगोई पर आरोप उत्पीड़न का लगाया था और उनके कई नंबर जांच के दायरे में आ गए थे। हालांकि महिला को इस बात की कोई भी जानकारी नहीं थी और चौंकाने वाले खुलासे लगातार इस जासूसी कांड को लेकर सामने आ रहे हैं। कल से ही तमाम ऐसे खुलासे हो रहे हैं जिनको सुनकर हर कोई हैरान है। नरेंद्र मोदी सरकार के मंत्रिमंडल के बाद अब यूपी विधानसभा चुनाव 2022 से पहले योगी आदित्यनाथ सरकार के मंत्रिमंडल विस्तार की अटकलें काफी तेज हो गई हैं। सूत्रों की माने तो जुलाई के आखिरी सप्ताह में मंत्रिमंडल का विस्तार किया जा सकता है। विस्तार में छह नए चेहरों को मंत्रिमंडल में जगह दी जा सकती है। हालांकि जिन मंत्रियों का कामकाज संतुष्टिजनक नहीं है उनकी छुट्टी भी की जा सकती है। इस संबंध में बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा, uttar pradesh बीजेपी अध्यक्ष स्वतंत्र देव सिंह और प्रभारी मंत्री सुनील बंसल के साथ बैठकर मंथन कर सकते हैं। गौरतलब है कि अगले साल यूपी विधानसभा चुनाव 2022 में होंगे, जिसका ऐलान साल के अंत तक किया जा सकता है। ऐसे में सीएम योगी आदित्यनाथ के मंत्रिमंडल में जल्द ही फेरबदल होने की पूरी संभावनाएं तेज हो गई हैं। कहा जा रहा है कि योगी सरकार के मंत्रिमंडल में छह नए मंत्रियों को जगह भी दी जा सकती है।
हालांकि जिन मंत्रियों का रिपोर्ट कार्ड अच्छा नहीं रहा है उन्हें पद से हटाया भी जा सकता है। बता दें कि हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने केंद्रीय कैबिनेट का विस्तार किया था, जिसमें uttar pradesh से सात नए चेहरों को मंत्रिमंडल में जगह मिली थी। इन चेहरों में अपना दल की अनुप्रिया पटेल, कौशल किशोर, बीएल वर्मा, भानु प्रताप वर्मा, एसपी सिंह बघेल, पंकज चौधरी और अजय मिश्रा शामिल हैं। तो बता दें यूपी में भी मंत्रिमंडल विस्तार जल्द से जल्द हो सकता है, इस बात की जानकारी मिल रही है। हालांकि बीते कुछ दिनों से ये अटकलें लगाई जा रही थी कि यूपी में मंत्रिमंडल विस्तार हो सकता है, लेकिन अब ये अटकलें और ज्यादा तेज हो गई हैं और हो सकता है आने वाले कुछ दिनों में सीएम योगी आदित्यनाथ इस बात को लेकर ऐलान कर दें और उम्मीद जताई जा रही है कि पांच से सात या हो सकता है दस नए चेहरों को मंत्रिमंडल में शामिल किया जा सकता है। और हालांकि ये भी है जिन मंत्रियों का रिपोर्ट कार्ड अच्छा नहीं होगा, उम्मीद जताई जा रही है कि उनकी छुट्टी भी की जा सकती है और उनकी जगह नए चेहरों को शामिल किया जा सकता है। मुंबई पुलिस की क्राइम ब्रांच ने अभिनेत्री शिल्पा शेट्टी के पति और कारोबारी राज कुंद्रा को गिरफ्तार कर लिया है। आपको बता दें कि कुंद्रा के खिलाफ इसी साल फरवरी में पोर्नोग्राफिक कंटेंट बनाने और उसे ऐप के माध्यम से प्रसारित करने के मामले में केस दर्ज किया गया था। अब इसी मामले में उनकी गिरफ्तारी भी की गई है। पोर्नोग्राफी और पोर्नोग्राफिक कंटेंट के मामले को लेकर हमारा कानून काफी सख्त है। इस तरह के मामले में आईटी एक्ट के साथ साथ आईपीसीसी की कई धाराएं आरोपी पर लगती हैं। इंटरनेट का चलन और आधुनिक तकनीक के विकसित हो जाने के बाद आईटी एक्ट में संशोधन भी किया गया था, ताकि आज के समय में इस तरह के मामलों में दोषी पाए जाने वालों के खिलाफ कड़ी से कड़ी सजा मिल सके और उनके खिलाफ कार्रवाई कर सके। वहीं इंटरनेट के माध्यम से अश्लीलता का व्यापार भी खूब फल फूल रहा है। ऐसे में पोर्नोग्राफी एक बड़ा कारोबार बन गई है, जिसके दायरे में ऐसे फोटो, वीडियो, टेक्स्ट, ऑडियो सामग्री आती है जो यौन यौन कृत्यों और आधारित होती है। ऐसी सामग्री को इलेक्ट्रॉनिक ढंग से प्रकाशित करने, किसी को भेजने या किसी और के जरिए प्रकाशित करवाने या भिजवाने पर एंटी पोर्नोग्राफी लॉ लागू होती है। दूसरों के बता दें अश्लील वीडियो तैयार करने वाले या ऐसा एमएमएस बनाने वाले या इलेक्ट्रॉनिक माध्यमों से इन्हें दूसरों तक पहुंचाने वाले और किसी को उसकी मर्जी के खिलाफ अश्लील संदेश भेजने वाले लोग इसी कानून के दायरे में आते हैं। पोर्नोग्राफी प्रकाशित प्रसारित करना और इलेक्ट्रॉनिक जरियों से दूसरों तक पहुंचाया जाना अवैध है, लेकिन उसे देखना, पढ़ना या सुनना अवैध नहीं माना जाता है, जबकि चाइल्ड पोर्नोग्राफी देखना भी अवैध माना जाता है।
तो बता दें, मुंबई क्राइम ब्रांच ने शिल्पा शेट्टी के पति राज कुंद्रा को गिरफ्तार किया है। हालांकि आज कोर्ट में उनकी पेशी भी होनी है, लेकिन एक के बाद एक खुलासे लगातार हो रहे हैं, पूछताछ उनसे लगातार की जा रही है। आज मेडिकल उनका कराया जाएगा, जिसके बाद कोर्ट में उन्हें पेश किया जाएगा। बता दें, फरवरी में इन राज कुंद्रा के खिलाफ मामला दर्ज किया गया था, जिसके बाद जांच के बाद अब उन्हें कल गिरफ्तार किया गया है। आगरा में ब्लैक फंगस के मरीज जो शुरू से ठीक हो गए थे, अब एक बार फिर से उनमें संक्रमण का पता लगाया जा रहा है। आगरा के सरोजिनी नायडू मेडिकल कॉलेज एसएनएमसी में म्यूकोमाइकोसिस या ब्लैक फंगस के कम से कम नौ मामलों की पुष्टि हुई है। चालीस साल से ज्यादा उम्र के इन सभी रोगियों ने पहले कोविड 19 के लिए पॉजिटिव प्रशिक्षण कराया था। ब्लैक फंगस उपचार के लिए जिला प्रभारी अखिल प्रताप सिंह ने कहा कि पिछले दो महीनों में आगरा जिले में ब्लैक फंगस के तिरासी मरीज सामने आए हैं। इनमें से इकतालीस संक्रमित होकर ठीक हो चुके हैं और इन सभी मरीजों को हर पंद्रह दिनों के बाद चेकअप के लिए बुलाया जाता है। एक एम एक एमआरआई में प्रशिक्षण के बाद पता चला है कि इनमें से नौ रोगियों में ब्लैक फंगस से दोबारा संक्रमित होने की पुष्टि हुई है। विशेष विशेष रूप से इन रोगियों में दोबारा संक्रमण के कोई लक्षण नहीं दिखे। साथ ही इन सभी रोगियों को अब फंगस रोधी उपचार भी दिया जा रहा है। इस बीच शहर में दो और मरीजों के फेफड़ों में ब्लैक फंगस के संक्रमण का पता भी चला है। इन मरीजों को एसएन मेडिकल कॉलेज के मेडिसिन वार्ड में भर्ती कराया गया है। वहीं कर्नाटक में बीजेपी आलाकमान के नेतृत्व बदलने के फैसले के मद्देनजर मुख्यमंत्री बीएस येदियुरप्पा और उनके खेमे के विधायकों ने उनके समर्थन ने एक चौतरफा अभियान शुरू कर दिया है। दरअसल पार्टी सूत्रों ने कहा कि पार्टी के अंदर घटनाक्रम तेज हो गया है। नई दिल्ली में आरएसएस नेताओं और वरिष्ठ नेताओं को चेतावनी दी गई है कि अगर सीएम येदियुरप्पा को इस्तीफा देने के लिए मजबूर किया जाता है तो परिणाम भुगतने होंगे। और राज्य भर में कई वीरशैव लिंगायत मठों के धार्मिक संतों के माध्यम से आंदोलन शुरू करने का भी निर्णय लिया गया है। यहां तक कि येदियुरप्पा ने खुद के अगले दो सालों तक सीएम बने रहने की घोषणा भी कर दी है। हालांकि अभी तक बीजेपी का कोई भी बड़ा नेता उनके समर्थन में घोषणा करने के लिए आगे नहीं आया है और इसीलिए येदियुरप्पा की टीम बीजेपी आलाकमान से मांग करने की योजना बना रही है कि वो राज्य में नेतृत्व के मुद्दे पर से पर्दा हटा दें। सूत्र बताते हैं कि उनके संज्ञान में ये भी लाया जाएगा कि अगर वो इस दिशा में काम नहीं करते हैं तो राज्य में बीजेपी को भारी नुकसान भी होगा। और अखिल भारतीय वीरशैव महासभा के अध्यक्ष और कांग्रेस के वरिष्ठ नेता शमनूर शिव शंकर कप्पा ने बताया कि चेतावनी दी है कि अगर सीएम येदियुरप्पा को इस्तीफा देने के लिए कहा गया तो कर्नाटक में बीजेपी पार्टी बर्बाद हो जाएगी। बीजेपी नेताओं को इतिहास में जाना चाहिए और लिंगायत नेतृत्व को परेशान करने के परिणामों के बारे में भी जानना चाहिए। उन्होंने आगे कहा कि अगर सीएम येदियुरप्पा के खिलाफ कोई कार्रवाई की जाती है तो समुदाय बीजेपी को मुंह तोड़ जवाब भी देगा। सरकारी सशस्त्र बलों और तालिबान में चल रही भीषण लड़ाई के बीच अफगानिस्तान के सेना प्रमुख भारतीय सेना प्रमुख जनरल एम एम नरवणे सहित शीर्ष सुरक्षा अधिकारियों संग बातचीत करने के लिए अगले सप्ताह दो दिनों के लिए भारत का दौरा करेंगे। अफगानिस्तान के सेना प्रमुख जनरल वली मोहम्मद अहमद जेई 27 जुलाई से 29 जुलाई तक भारत में रहेंगे और इस दौरान वहां वो यहां के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल सहित शीर्ष गणमान्य व्यक्तियों से मुलाकात भी करेंगे। वहीं सरकार के शीर्ष अधिकारियों ने इस मुद्दे पर चुप्पी भी साध रखी है। हालांकि सूत्रों ने कहा है कि अफगानिस्तान के सेना प्रमुख को रसद समर्थन मिलने और सैन्य उपकरणों की चाह है और भारत लंबे समय से अफगानिस्तान के कैडेटों को सैन्य अकादमियों में प्रशिक्षण दे रहा है। इसके साथ ही ये दौरा एक ऐसे समय में किया जा रहा है जब पाकिस्तान तालिबान के साथ मिलकर अफगानिस्तान में भारतीय संपत्तियों को निशाना बनाना शुरू कर रहा है। आपको बता दें कि भारत ने अफगानिस्तान में सड़कों, बंदों और संसद भवन सहित बुनियादी ढांचा परियोजनाओं में तीन अरब अमेरिकी डॉलर से ज्यादा का निवेश भी किया है। इस महीने की शुरुआत में राष्ट्रीय सुलह के लिए उच्च परिषद एचसीएनआर का नेतृत्व करने वाले अफगान राजनेता अब्दुल्ला ने भारत का दौरा किया था। ये सरकारी दलों और तालिबान के बीच जारी लड़ाई के बावजूद शांति के लिए प्रयास भी कर रहे हैं। बता दें, अब्दुल्ला और तालिबान प्रतिनिधियों के नेतृत्व में एक सरकारी प्रतिनिधि मंडल कतर के दोहा में भी शांति वार्ता कर रहा है। साथ ही भारत के लिए मुख्य चिंता का विषय पाकिस्तान में बसे आतंकी समूहों द्वारा तालिबान नियंत्रण क्षेत्र का उपयोग करना भी है। साथ ही भारत विकासशील स्थिति को लेकर अफगान सरकार के संपर्क में भी है और इसी के साथ सुरक्षा चिंताओं के बीच भारत 11 जुलाई को कंधार में वाणिज्य दूतावास से अपने कर्मचारियों को वापस भी लाया था। रक्षा मंत्रालय ने पिछले तीन सालों में विमान, मिसाइल, टैंक और blue proof jacket, bullet proof jacket, बंदूक, नौसेना के जहाजों, रडार नेटवर्क और अन्य रक्षा उपकरणों की पूंजीगत खरीद के लिए स्थानीय विक्रेताओं के साथ 102 अनु बंधों पर भी हस्ताक्षर कर दिए हैं। ये जानकारी सोमवार को संसद को में, में दी गई। बता दें, बीजेपी के राज्यसभा सांसद संभाजी छत्रपति को एक लिखित उत्तर में रक्षा राज्य मंत्री अजय भट्ट ने कहा कि आत्मनिर्भर भारत पहल के अनुरूप कुल आवंटन में से घरेलू पूंजी खरीद के लिए इकहत्तर हजार चार सौ से ज्यादा करोड़ रुपए की राशि निर्धारित करने का निर्णय लिया गया है। पूंजी अधिग्रहण के लिए एक लाख ग्यारह हजार चार सौ करोड़ रुपए तय किए गए हैं। आपको बता दें कि रक्षा उपकरणों की पूंजीगत खरीद विभिन्न घरेलू और साथ ही विदेशी विक्रेताओं से मिलने वाली परिचालन चुनौतियों से निपटने के लिए सशस्त्र बलों को तैयार रखने के लिए की जाती है। मंत्री ने कहा कि पिछले तीन सालों में यानी कि 2018 से 2019 और 2020 से 2021 के दौरान भारतीय विक्रेताओं के साथ विमान, missile, tank, bullet proof jacket, बंदूकें, नौसेना के जहाजों, रडार नेटवर्क आदि जैसे रक्षा उपकरणों की पूंजीगत खरीद के लिए 102 अनुबंधों पर हस्ताक्षर किए गए हैं। उन्होंने आगे कहा कि आत्मनिर्भर भारत पहल के हिस्से के रूप में रक्षा निर्माण में आत्मनिर्भरता को बढ़ावा देने के लिए दो सकारात्मक स्वदेशीकरण सूची भी जारी की गई है। पहली सकारात्मक स्वदेशीकरण सूची अगस्त 2020 में जारी की गई थी, जिसमें 101 आइटम शामिल थे। वहीं दूसरी मई 2021 में की गई थी, जिसमें 108 आइटम शामिल थे। सूचियों का इरादा दिसंबर 2025 तक प्रतिबंध को चरणबद्ध तरीके से लागू करने का है। वहीं मध्य प्रदेश में कोरोना का संक्रमण लगातार कम होता नजर आ रहा है और लोग अपनी पुरानी जिंदगी में लौट रहे हैं। अब मध्य प्रदेश में स्कूलों को भी खोलने की तैयारी शुरू कर दी गई है। 26 जुलाई से स्कूलों में 11वीं और 12वीं की कक्षाएं और छात्रावास खोल दिए जाएंगे। साथ ही कक्षा 9वीं और 10वीं की कक्षाएं 5 अगस्त से शुरू कर दी जाएंगी। मुख्यमंत्री ने कहा कि सभी स्कूल 50% उपस्थिति के साथ शुरू करे जाएंगे। साथ ही जुलाई महीने में सप्ताह में 2 दिन और अगस्त महीने में विद्यार्थी सप्ताह में 4 दिन स्कूल आ सकेंगे। साथ ही वहीं कक्षाएं खोली जाने के संबंध में क्राइसिस मैनेजमेंट समूह स्थानीय परिस्थितियों के अनुसार निर्णय ले सकेंगे। साथ ही स्कूलों और छात्रावास में कोविड नाइन्टीन अनुकूल व्यवहार अपनाने के लिए पृथक से एसओपी भी जारी की जा चुकी है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि कक्षा 12वीं के लिए कोचिंग सेंटर 5 अगस्त से 50% क्षमता के साथ खोल दिए जाएंगे। वहीं क्राइसिस मैनेजमेंट समूह और स्थानीय प्रशासन द्वारा इसकी लगातार मॉनिटरिंग भी की जाएगी। साथ ही सभी कोचिंग सेंटर को कोविड नाइन्टीन गाइडलाइंस का पालन करना अनिवार्य होगा। साथ ही उन्होंने कहा कि प्रदेश के महाविद्यालयों में 1 सितंबर से नया शिक्षा सत्र भी शुरू कर दिया जाएगा और वर्तमान में ओपन बुक पद्धति और परीक्षाओं का संचालन भी किया जा रहा है। स्थानीय परिस्थितियों के अनुरूप महाविद्यालयों में 50% क्षमता के साथ ऑफलाइन कक्षाओं का संचालन भी किया जाएगा।
तो बता दें, लगातार मध्य प्रदेश में कोरोना के मामले कम होते नजर आ रहे हैं, इसीलिए ये फैसला लिया जा रहा है कि मध्य प्रदेश में अब जल्द ही स्कूलों को फिर से खोल दिया जाएगा। हालांकि 25 जुलाई से 11वीं और 12वीं के स्कूल खोले जाएंगे और 9वीं और 10वीं के स्कूल 5 अगस्त के बाद से खोले जाएंगे। इजरायली पेगासस स्पाईवेयर का इस्तेमाल कर प्रमुख नागरिकों की कथित जासूसी की खबरों को निराधार बताते हुए बीजेपी ने सोमवार को कहा कि इस बारे में अब तक ऐसा एक भी सबूत नहीं मिला है जो केंद्र सरकार से जुड़ा हो या पार्टी से जुड़ा हो। एक संवाददाता सम्मेलन को संबोधित करते हुए पूर्व सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री और बीजेपी के वरिष्ठ नेता रविशंकर प्रसाद ने कहा कि बीजेपी के खिलाफ कांग्रेस द्वारा की गई आधारहीन और बेबुनियाद टिप्पणियों का पार्टी कड़ा खंडन करती है। उन्होंने कहा कि अब तक इस विवाद से केंद्र सरकार या बीजेपी को जोड़ने वाले सबूतों का एक भी टुकड़ा नहीं है। ये डिजिटल स्पाईवेयर का मामला है और इस तरह डेटा के रूप में कम से कम कुछ ठोस सबूत सामने लाए जाने चाहिए ताकि आरोपों पर सही, को सही ठहराया जा सके। वहीं रविशंकर प्रसाद ने कहा कि दुनिया भर में कई संभावित डेटाबेस हो सकते हैं जिनमें लोगों की संख्या या नाम शामिल है। ऐसा कोई डेटाबेस भारत सरकार से कैसे संबंधित है जब तक कि कुछ सबूत सामने नहीं लाए जाते। ये कहानी खुद बताती है कि डेटाबेस में किसी फोन नंबर की मौजूदगी का मतलब ये नहीं है कि उसे हैक करने का प्रयास किया गया हो। वहीं उड़ीसा में कोविड 19 महामारी के मद्देनजर तीर्थ नगरी पुरी में मंगलवार को निकाली जाने वाली बहुदा यात्रा में शामिल होने पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। बता दें, भगवान जगन्नाथ और उनके भाई बहनों की वापसी यात्रा के लिए पुरी में धारा 144 के तहत लगा दी गई है और ये आदेश रात 8 बजे तक लागू रहेंगे। साथ ही ये भी सुनिश्चित करने के लिए कि बहुदा यात्रा के समय कोई भी भक्त ग्रैंड रोड पर ना हो। अधिकारियों ने कहा कि प्रतिबंध 21 जुलाई को रात 8 बजे तक लागू रहेगा। साथ ही आदेश के तहत ग्रैंड रोड पर सभी होटल, लॉन्जिंग, धर्मशालाएं और गेस्ट हाउस बंद कर दिए गए हैं और इस अवधि के दौरान आवश्यक सेवाओं, चिकित्सा सेवाओं को ले जाने वाले अधिकृत वाहनों के अलावा पूरे ग्रैंड रोड में किसी भी वाहन की आवाजाही की अनुमति नहीं दी गई है। साथ ही अधिकारियों ने कहा कि ग्रैंड रोड के किनारे स्थित इमारतों, होटल, धर्मशालाओं, लॉन्ज और गेस्ट हाउस की छतों या बालकनियों से भी किसी भी व्यक्ति को त्योहार देखने की भी अनुमति नहीं होगी। इन 48 घंटों के दौरान सभी दुकानों और व्यावसायिक प्रतिष्ठानों को भी खोलने की इजाजत नहीं दी गई है। साथ ही इस अवधि के दौरान अन्य जिलों से पूरे जिले में लोगों की आवाजाही को प्रतिबंधित करने के लिए जिले के सभी प्रवेश बिंदुओं को भी पूरी तरह से सील कर दिया गया है। बता दें, इस मामले में श्री जगन्नाथ मंदिर प्रशासन एसजेटीएस की मुख्य प्रशासक कृष्ण कुमार ने सोमवार को एक समीक्षा बैठक की थी और इस बैठक के बाद उन्होंने कहा था कि बहुधा यात्रा भक्तों की भागीदारी के बिना रथ यात्रा की तरह सभी कोविड 19 नियमों का पालन करते हुए आयोजित की जाएगी। तो बता दें, बहुधा यात्रा में भक्त इस बार शामिल नहीं हो सकेंगे और कोरोना प्रोटोकॉल्स का पूरी तरह से ध्यान रखा जाएगा। हालाँकि 48 घंटे के लिए पूरी तरह से पाबंदियाँ लगा दी गई हैं। तृणमूल कांग्रेस की सबसे बड़ी नेता पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी अब अम्मा बन गई हैं। जी हां, पश्चिम बंगाल की ममता बनर्जी उर्फ ममता दीदी दक्षिण भारत के तमिलनाडु में ममता अम्मा बन गई हैं। ममता बनर्जी को तमिलनाडु की पूर्व मुख्यमंत्री और अन्ना द्रमुक की नेता जयललिता की तरह अम्मा बताते हुए चेन्नई में पोस्टर लगाए गए हैं। साथ ही टीएमसी दक्षिण भारत समेत देश के अलग-अलग राज्यों में तृणमूल कांग्रेस की पैठ बनाने की कोशिश की जा रही है। यही वजह है कि 21 जुलाई को मनाए जाने वाले तृणमूल कांग्रेस के शहीद दिवस पर आयोजित कार्यक्रम में ममता बनर्जी के संबोधन को इस साल तमिलनाडु में तमिल भाषा में प्रसारित भी किया जाएगा। बता दें, तृणमूल कांग्रेस के एक वरिष्ठ नेता की माने तो 21 जुलाई को ममता बनर्जी के भाषण को पश्चिम बंगाल के बड़े पर्दों पर प्रसारित भी किया जाएगा। वहीं पहली बार तमिलनाडु, दिल्ली, पंजाब, त्रिपुरा, गुजरात और uttar pradesh जैसे दूसरे राज्यों में भी ममता के भाषण का एलईडी स्क्रीन पर प्रसारण किया जाएगा। अलग-अलग राज्यों में वहां की स्थानीय भाषाओं में ममता बनर्जी के अनुवादित भाषण का प्रसारण किया जाएगा। किसान आंदोलन और आतंकी हमले की आशंका को देखते हुए संसद भवन की सड़कों से लेकर आसमान तक सुरक्षा व्यवस्था बहुत कर दी गई है। मानसून सत्र के दौरान संसद की 24 घंटे सुरक्षा व्यवस्था रहेगी। साथ ही संसद की कई स्तरों में सुरक्षा की गई है। दूसरी तरफ नई दिल्ली जिला पुलिस को सख्त आदेश दे दिए गए हैं कि नई दिल्ली इलाके में कोई भी ट्रैक्टर किसी भी सूरत में प्रवेश न कर पाए और संसद के मानसून सत्र के पहले दिन दिल्ली पुलिस के सीनियर पुलिस अधिकारी दिन भर संसद के आसपास गश्त भी करते नजर आए। साथ ही किसानों ने मंगलवार को संसद की ओर से मार्च करने का भी ऐलान किया है और दिल्ली पुलिस के एक वरिष्ठ अधिकारियों ने बताया कि मानसून सत्र के दौरान संसद के बाहर किसानों द्वारा प्रस्तावित विरोध प्रदर्शन से निपटने के लिए दिल्ली पुलिस ने पूरी तैयारी कर ली है। प्रस्तावित प्रदर्शन को टालने के लिए परिवार को किसान संगठनों को मनाने के लिए दिल्ली पुलिस की कोशिश भी नाकाम रही थी। वहीं किसानों को प्रदर्शन के लिए वैकल्पिक स्थान देने की कोशिश भी की गई थी, मगर किसान नहीं माने। ऐसे में किसानों की 26 जनवरी को की गई हिंसा को देखते हुए दिल्ली पुलिस की चिंता और ज्यादा बढ़ गई है।
राष्ट्रीय जनता दल के प्रदेश अध्यक्ष जगन्नाथ सिंह जब आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव से मिले तो उनसे पटना आने का आग्रह भी किया। सूत्रों के मुताबिक लालू प्रसाद जल्द ही पटना आ सकते हैं। वो जुलाई के अंत या अगस्त के शुरुआत में पटना पहुंच सकते हैं। लालू प्रसाद के लिए राबड़ी आवास में खास कमरा भी बनाया जा रहा है और उनकी बीमारियों को देखते हुए नए कमरे की तैयारी हो रही है। आरजेडी सुप्रीमो को किसी तरह का इन्फेक्शन ना हो, उसके लिए भी कमरे में विशेष ध्यान रखा जाएगा। साथ ही लालू प्रसाद ने खुद भी आरजेडी के स्थापना दिवस पर कहा था कि वो पटना आएंगे और जिलों का दौरा भी करेंगे। आरजेडी सुप्रीमो के लिए बनाए जा रहे नए कमरे में उनकी बीमारी से जुड़ी सुविधाएं भी रहेंगी और लालू प्रसाद को चलने फिरने में थोड़ी दिक्कत होती है, इसीलिए इसका खासा ख्याल रखा जाएगा कि कमरे में अप एंड डाउन नहीं ना के बराबर ही रहे और उनको आने जाने में किसी भी तरह की कोई परेशानी ना हो। वहीं लालू प्रसाद को इन्फेक्शन का खतरा बना रहता है, इसीलिए इस कमरे को बाकी कमरे से सेपरेट भी तैयार किया जा रहा है। इस बुलेटिन में फिलहाल के लिए इतना ही। आप देखते रहिए News World India.